नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक मुद्दे के बारे में बात करने वाला हूं जो अभी Jharkhand High Court के सामने यहाँ पे एक एडवोकेट साहब ने मुद्दा रेज करा है। जैसे कि आप सभी लोग जानते हो कि जब कोविड नाइनटीन यहाँ पे आया है तो इसके बाद जो फंक्शनिंग ऑफ द कोर्ट है ना, वो बहुत ज़्यादा अफेक्ट हुई है कि कुछ कोर्ट्स आधे काम करते हैं, कुछ कोर्ट्स जो है ऑनलाइन काम करते हैं और कुछ कोर्ट्स के अंदर भी फंक्शनिंग प्रॉपर तरीके से चालू नहीं हुई है। और इसके वजह से यहाँ पे जो है एडवोकेट्स को एक तरीके से गरीबी का माहौल बहुत ज़्यादा आ चुका है और यहाँ पे फाइनेंशियल क्राइसिस बहुत ज़्यादा फेस करने को मिल रहे हैं। भले ही वो बड़ा वकील हो, भले ही वो एक्सपीरियंस वकील हो, भले ही वो एक यंग वकील क्यों ना हो जो झारखंड के अंदर एज एन एडवोकेट एनरोल्ड हो रहा है, ना तो उनको केसेस मिल रहे हैं। दूसरी बात, अगर केसेस मिल रहे हैं तो फंक्शनिंग ऑफ द कोर्ट अभी ढंग से नहीं हो पा रही है, ताकि वो अपने केस को प्रोसिक्यूट करने के लिए, तारीख पे अपना, अ, केस को लड़ने के लिए वो इतनी इफेक्टिवली काम नहीं कर पा रहे हैं। इस वजह से यहाँ पे वकीलों को थोड़ी दिक्कत आ रही है, थोड़ी क्या बहुत ज्यादा दिक्कत आ रही है। तो यहाँ पे जो vakeel sahab हैं उन्होंने Jharkhand High Court के अंदर एक प्ली फाइल करी है, ये मांगते हुए कि यहाँ पे, अ, Bar Council of India की, अ, ड्यूटी है और state bar council of the Jharkhand की यहाँ पे ड्यूटी बनती है वकीलों को फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराने के लिए। कि, किस रूप में कि भाई आप जो है हर एक वकील का और उनके जो ऊपर डिपेंडेंट जो भी व्यक्ति हैं, मम्मी पापा बीवी बच्चे जो भी लोग हैं, तो इनका जो है आपको medical insurance करवाना पड़ेगा, life insurance कराना पड़ेगा। तो ये बहुत ही ज्यादा जरूरी है और हमको यहाँ पे, आ, कोई भी तरह का आपसे अ, कुछ, अ, असिस्टेंस के रूप में नहीं मांग रहे, ये हमारा हक है। Under section number six and seven अगर हम बात करें तो इस केस में भी यहाँ पे साफ तौर पे बोला जाता है कि Bar Council of India की सेक्शन नंबर, अ, सिक्स के अंदर ड्यूटी बनती है और State Bar Council की यहाँ पे, अ, सेक्शन नंबर सेवन के अंदर यहाँ पे State Bar Council की ड्यूटी बनती है। ऑफ द एडवोकेट एक्ट नाइनटीन सिक्सटी वन का हम सेक्शन सिक्स एंड सेवन पढ़ते हैं तो यहाँ पे Bar Council of India की सेक्शन सिक्स में ड्यूटी है, सेक्शन नंबर सेवन में State Bar Council की ड्यूटी है कि वो जो है हर एक वकील को और हर एक वकील के जो डिपेंडेंट लोग हैं उनके ऊपर, उनके लिए जो है क्या प्रोवाइड कराए, medical insurance और life insurance का यहाँ पे पूरा का पूरा प्रावधान है यहाँ पे प्रोवाइड कराई जाए। लेकिन यहाँ पे जो वकीलों की तादाद है, जहां पे इनको नीड है, जो वकीलों को नीड है वो कुछ ज्यादा क्वांटिटी में है, इसीलिए यहाँ पे असिस्टेंस हमें मांगनी चाहिए सेंट्रल government से और स्टेट government ऑफ Jharkhand से, क्योंकि ये उनकी ड्यूटी है। हम यहाँ पे कोई तरीके से उनसे हम, अ, कुछ भीख नहीं मांग रहे हैं, ये हमारा हक के तौर पे हम उनसे मांग रहे हैं, क्योंकि कानून हमारे को ये प्रावधान देता है, कानून हमारे को ये हक देता है। अब इस केस में Jharkhand High Court ने भी बहुत अच्छा, अ, एक अच्छा कदम उठाया है सभी वकीलों के फेवर के लिए। यहाँ पे, अ, Jharkhand High Court ने सबको नोटिस भेज दिया गया है, एक तो, अ, सेंट्रल government को, एक, अ, झारखंड स्टेट government को, एक Bar Council of India को और एक State Bar Council of Jharkhand को। और यहाँ पे रिप्लाई फाइल करने के लिए, काउंटर एफिडेविट फाइल करने के लिए टाइम दिया है चार हफ्तों का, कि चार हफ्तों के अंदर अंदर, अ, इन सभी लोगों को जो है वकीलों के फेवर में तुम क्या कदम उठाने वाले हो और कहां से फंड लाने वाले हो, कितना फंड देने वाले हो, किस किस को life insurance देने वाले हो, किस किस के डिपेंडेंट्स को life insurance के अंदर कवर करने वाले हो, किस किस को medical insurance देने वाले हो, इसका जो है आपको एश्योरेंस देना पड़ेगा इन सभी लोगों को जिनका मैंने आपको नाम बताया है। और यहाँ पे पेटिशनर ने यह भी मांग करी है कि, अ, हाई कोर्ट जज साहब आप जो है जो ministry of law and justice है ना, इनसे भी फेवर मांगिए, इनसे भी क्लैरिफिकेशन मांगिए और government ऑफ Jharkhand से भी यहाँ पे, अ, बोली है कि भाई ये इमीडिएट हम सभी वकीलों को जो है असिस्टेंस, फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कराया जाए, फाइनेंशियल एड प्रोवाइड करी जाए कि जितने भी सभी वकील हैं जो रेगुलर प्रैक्टिस कर रहे हैं, भाई उनको बहुत ज्यादा दिक्कत आ रही है। आप लोग भी वकील हो यार, आप लोग भी जानते होंगे कितना ज्यादा यहाँ पे दिक्कत होती है। अब इस केस में डायरेक्शंस जो है रेमेडीज क्या क्या मांगी है अपनी प्ली के अंदर vakeel sahab के द्वारा, इसको मैं थोड़ा सा क्लैरिफाई कर देता हूं। सबसे पहली बात, यहां पे उन्होंने बोला है कि medical insurance कवरेज होनी चाहिए जो भी एडवोकेट्स रजिस्टर्ड है, प्रैक्टिस कर रहे हैं झारखंड के अंदर, क्योंकि झारखंड का मुद्दा है ना, ठीक है, और उनके डिपेंडेंट्स को। दूसरी बात उन्होंने बोला है कि भाई आयुष्मान भारत हेल्थ इंश्योरेंस जो ये एक स्कीम है, इसको जो एक्सपेंड करके वकीलों को भी स्कीम में इंक्लूड करा जाए यहाँ पे, कि कोई भी वकील हो भाई, कितनी भी इनकम हो उसकी और कितना भी टाइम का उसका एक्सपीरियंस क्यों ना हो, कितने टाइम से वो एनरोल्ड क्यों ना हो, तो इसकी इस स्कीम के अंदर वकीलों को भी मान्यता देनी चाहिए, ये मांग करी गई है। तीसरी बात यहाँ पे बात करिए कि भाई Life Insurance भी सारे के सारे वकीलों को जो झारखंड के अंदर रजिस्टर्ड है उनको प्रोवाइड कराना चाहिए और ये इमीडिएट रेमेडी यहाँ पे मांग करी गई है। अब यहाँ पे चार हफ्तों का टाइम है, तो चार हफ्तों के अंदर अंदर इनको काउंटर फाइल करना पड़ेगा और इसकी नेक्स्ट हियरिंग जो है छब्बीस जून 2023 तक को लिस्ट कर दी है Jharkhand High Court ने। अब देखा जाएगा कि यहाँ पे काउंटर एफिडेविट में कितने लोग यहाँ पे मिनिस्ट्री के लोग हैं, government के लोग हैं, Bar Council के लोग हैं, State Bar Council के लोग हैं, कितने लोग एग्री करते हैं। और ऑब्वियसली यहाँ पे सेक्शन नंबर सिक्स एंड सेवन के अंदर यहाँ पे पूरा प्रावधान है। तो मेरे हिसाब से तो यहाँ पे जो गुजरात हाई ये Jharkhand High Court है बहुत अच्छा स्टेप लिए लेंगे, सभी वकीलों के फेवर में यहाँ पे फैसला सुनाया जाएगा। आप लोग कितना एग्री करते हो, ये जो सारी की सारी मांग करी गई है हक के तौर पर आपका मांगने का अधिकार कितना है कितना नहीं है, और आपकी क्या फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है अपना लॉ प्रोफेशन के तौर पे। आप अगर यंग लॉयर हो तो आपको क्या क्या डिफिकल्टीज फेस करने को मिलती है केसेस के लिए, लिस्टिंग के लिए, हियरिंग के लिए, फाइनेंशियल असिस्टेंस के लिए, स्टाइपेंड के लिए, ये सारी बात आप मेरे को एक बार कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा। हम सभी लोगों को आपके प्रॉब्लम को सुनने के बाद एक नया हमारे को मुद्दा समझ में आएगा, ताकि हम यहाँ पे पॉइंट्स रेज करने के बाद में वीडियो के माध्यम से लोगों तक जहां तक हम अथॉरिटी तक अपनी बात पहुंचा सकते हैं, अथॉरिटी तक हम पहुंचा पाएंगे। तो आप लोग कमेंट बॉक्स के अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरूर बताएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you, धन्यवाद।